Good evening everybody. My name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel for unlimited learning. कल तक हमने बात की कि सीपीयू कैसे काम करता है, डेटा पाथ समझा, फिर हमने उसके बेसिस पे ये चीज समझी कि सीपीयू को काम कराने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है Control Unit, कि Control Unit क्या करती है। Control Unit जो है वो सिग्नल जनरेट करती है और बचे हुए कंपोनेंट उन सिग्नल्स पे काम करते हैं। कल तक हमने ये देख लिया था। आज हम देखेंगे Control Unit के टाइप्स। उनमें से एक टाइप है Hardwired Control Unit, वो आज हम देखने वाले हैं और समझने वाले हैं कि ये काम कैसे करता है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं सेशन को विद हाई एनर्जी, ताकि हम ये चीज समझ पाए कि Hardwired Control Unit काम कैसे करता है। बिफोर we start मुझे अपने आप को इंट्रोड्यूस कराना जरूरी है उन लोगों के लिए जो मुझे नहीं जानते हैं। My name is VishvadeepGothi and I am working as a channel leader on this channel, this YouTube channel. I have written GATE exam multiple times in computer science. My all India ranks are 19, 119, 440, 682. I went for my master's to IISc Bangalore, another master's from BITS Pilani in data science to learn the trending technology, and I'm having 14 plus years of experience to teach to engineering students. ये सब जो एक्सपीरियंस है, उस एक्सपीरियंस को सीख के, उस एक्सपीरियंस से सीख के एक चीज मुझे पता चली, वो ये थी कि इस कंट्री के इंजीनियर्स को एक अच्छी बेसिक्स, एकदम बेसिक से, जीरो से और बहुत क्वालिटी की एजुकेशन की जरूरत है। बस वही मोटिव था मेरा कि मैं एजुकेशन सेक्टर में आऊँ और आप जैसे काफी सारे लोगों को बेनिफिट पहुंचाऊं। इस चैनल के थ्रू, Unacademy प्लेटफॉर्म के थ्रू मैं कोशिश कर रहा हूं। इस चैनल पे और Unacademy प्लेटफॉर्म पे आपको बहुत सारे फ्री लेक्चर्स मिल जाएँगे मेरे, ताकि आप लोगों तक मेरा जो भी कंटेंट है वो सही तरीके से पहुँच पाए। कैसे पहुंचेगा? Unacademy के प्लेटफॉर्म पे आप कैसे एक्सेस करेंगे? Unacademy डॉट कॉम पे जाओ या फिर लर्नर ऐप डाउनलोड करो Unacademy का, gate ESE कैटेगरी में अकाउंट बनाओ, vishvadeep gothi को सर्च करो, फॉलो करो और मेरी प्रोफाइल में जाके स्पेशल क्लासेस ढूंढो। हंड्रेड्स ऑफ क्लासेस हैं एब्सोल्युटली फ्री, बहुत अलग-अलग टाइप की क्लासेस ले रखी है मैंने वहाँ पे, सारी के सारी फ्री हैं। अनलॉक करने के लिए कोड यूज कर लेना ये अगर मांगे तो। ये फ्री क्लासेस अटेंड करने का फायदा क्या है? एक तो इंटरैक्टिव होती हैं, पोल्स की फैसिलिटी है, यहाँ पे आप क्लास मिस नहीं करेंगे, कोई भी लेक्चर नोट्स आपको मिल जाते हैं, कभी भी कहीं से भी ये लेक्चर्स आप डाउनलोड करके और देख सकते हो। ये सारे फीचर्स हैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। बट क्या आप लोगों की प्रिपरेशन जो चल रही है उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है? क्या आपकी प्रिपरेशन बहुत एफिशिएंटली चल रही है? क्या जो आप टाइम स्पेंड करते हैं 6 आवर्स, 4 आवर्स, 8 आवर्स, 12 आवर्स, जितना भी एक दिन में, क्या वो एफिशिएंटली यूटिलाइज हो पा रहा है? अगर नहीं तो क्यों? जानने की कोशिश करना जरूरी है, क्योंकि अगर हमने एफर्ट्स लगाए हैं तो हमारे एफर्ट्स के बराबर हमें रिजल्ट भी मिलना चाहिए in the preparation also, in the final exam also. अगर ऐसा नहीं है तो हम कोशिश करेंगे जानने की क्यों प्रॉब्लम हो सकती है। हो सकता है आप, आप समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या करना है क्या नहीं, हो सकता है आपको डाउट सेशन नहीं मिल पा रहा है, डाउट आपके क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, हो सकता है आपको प्रॉपर कंटेंट नहीं मिल पाता है कि एक बार क्वेश्चन कहां से सॉल्व करें, प्रैक्टिस कहां से करें, कब पीवाईक्यू करें, कब क्या करें, और उसको सबको फिगर आउट करने के लिए आपका टाइम वेस्ट होता है। और ये सारी प्रॉब्लम्स जो हैं अगर आपके, आपके प्रिपरेशन में भी हैं तो आपको चाहिए एक सिस्टमेटिक, एक ऑर्गेनाइज्ड और एकदम स्ट्रक्चर्ड प्रिपरेशन प्लान जो आपको मिलेगा अनअकैडमी प्लस पे। यहां मिलेंगी आपको लाइव क्लासेस, वहां मिलेंगे आपको डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स डीपीपी, जिससे आपको पता चलेगा अच्छा क्लास सीखने के बाद जब सर ने क्वेश्चन कराया उनसे बना, मुझसे बनेगा कि नहीं बनेगा, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी हम ही प्रोवाइड करवाएंगे आपको। फिर आपको वीक में टेस्ट मिलेगा ताकि आपको पता चले कि ओके अब मैं एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने के कैपेबल रहूंगा या नहीं। जब प्रेशर सिचुएशन आएगी, कुछ नया टाइप का क्वेश्चन आएगा, तब कैसे सॉल्व किया जाएगा, उसकी लर्निंग होगी यहां से। डाउट सॉल्विंग मिलेगा, गाइडेंस ऑफ एजुकेटर मिलेगा और, और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि आपको अनअकैडमी प्लस पे मिलेंगे। ये अनअकैडमी प्लस का Subscription आप ड्यूरेशन ले सकते हो डिफरेंट डिफरेंट, बट आज एक बहुत स्पेशल ऑफर है और वो ऑफर ये है कि अगर आप Subscription लेते हैं 12 मंथ से ज्यादा का सिर्फ आज, तो आपको मिलेगा क्या, एक तो 10% ऑलरेडी रिड्यूस प्राइसेस और उस पे 10% डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप कोड यूज करेंगे वीदीप 10। सिर्फ आज ही ऑफर है ये, only today this particular offer is. तो अगर आप Subscription लेना चाहते हैं तो ये ऑफर याद रख लो, 10 प्लस 10, पहले 10% ऑलरेडी रिड्यूस्ड है, उस पे भी और 10% का डिस्काउंट एक्स्ट्रा मिल जाएगा आपको अगर आप कोड यूज करोगे वीदीप 10। आज ही ऑफर है, अगर लेना है तो आप Subscription लेना चाहते हो तो जल्दी से आज ही ले लो। आइकॉनिक Subscription भी एक Subscription है जिसमें आपको मिलेंगे अनअकैडमी प्लस के सारे बेनिफिट्स और साथ ही साथ मिलेगा एक पर्सनल कोच का बेनिफिट। ये देंगे आपको एक preparation strategy, customise study plan, आपका परफॉर्मेंस ट्रैक किया जाएगा, आपको मिलेंगे dedicated doubt clearing instructors, preparation strategies, study material extra, booster session, personalised test analysis. मतलब अगर और ज्यादा पर्सनलाइज या कस्टमाइज्ड प्रिपरेशन चाहिए तो आइकॉनिक Subscription पे जाओ। प्राइसेस हैं यहां पे आपके पास में, यूजिंग this code आप 10% डिस्काउंट पा सकते हैं। तो याद रखें ये जो ऑफर है सिर्फ आज ही के लिए है, सिर्फ today, only till midnight today. तो अगर Subscription लेना है, कोड याद ही है आप लोगों को, वीदीप 10 कोड यूज करके Subscription ले लो ताकि आप लोगों को टॉप एजुकेटर्स ऑफ कंट्री के साथ पढ़ने का और उनके साथ अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाने का मौका मिल जाए।
चलिए तो स्टार्ट करें सेशन को। कल तक जो हमने पढ़ा उसमें आप लोगों को हमने बताया कि डेटा पाथ होता क्या है, है ना। बताया सीपीयू में डेटा पाथ, इस बारे में बताया था मैंने, कैसे कैसे हम जाएँगे, है ना। फिर हम ये भी देखें कि Control Unit क्या होती है। Control Unit जनरेट करती है कंट्रोल सिग्नल, और ये कंट्रोल सिग्नल जो हैं आपको क्या देते हैं, कंट्रोल सिग्नल हर एक कंपोनेंट के पास जाएँगे और कंपोनेंट उनके अकॉर्डिंग काम करते हैं। ये हमने देख लिया। आज हम देखेंगे Control Unit डिजाइन कैसे होती है। मतलब अगर मैंने कहा कि ये जितना भी डेटा पाथ है, ये पूरा डेटा पाथ इस चीज पे काम करता है कि कंट्रोल सिग्नल कौन-कौन से इस पे आएँगे, बट कौन जनरेट करेगा कंट्रोल सिग्नल? मैंने कहा था कल Control Unit जनरेट करेगी। अब अगर ये Control Unit जनरेट करेगी तो कैसे, how this control unit will generate the signal, ये आज हम देखने वाले हैं। तो Control Unit को अगर सिग्नल जनरेट करने हैं तो हमें पहले पता होना चाहिए कि Control Unit को डिजाइन करने के कितने टाइप होते हैं। तो दो टाइप की Control Unit होती है, एक है Hardwired Control Unit, एक है माइक्रो प्रोग्राम्ड Control Unit. इसका मतलब क्या है? टाइप का मतलब है कि how control unit generates the control signals, उसके बेसिस पे दो टाइप की हमारे पास Control Unit होती है। ये जो दोनों टाइप हैं ये दोनों किसके बेसिस पे हैं? How the control unit generates signal, उसके बेसिस पे दो टाइप की है, हार्डवायर्ड और माइक्रो प्रोग्राम्ड। एक एक करके देखेंगे जरूर, बट मुझे इतना कंफर्म कर दो कि क्या यहाँ तक आप सब लोग एक पेज पे हैं मेरे साथ में? क्या आप सब लोग इसी पेज पे हैं, मेरे साथ में हैं, बराबरी से हैं? अगर आप लोग मेरे साथ हैं, यहाँ तक सब कुछ ठीक है, तो फिर हम आगे बढ़ेंगे और मैं आगे पढ़ाऊँगा। Can you please confirm till now everything is fine? आगे बढ़ सकते हैं। Hardwired Control Unit के बारे में आज हम बात करेंगे। देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है, Hardwired Control Unit मतलब ये जो Control Unit है वो कैसे जनरेट करेगी कंट्रोल सिग्नल्स? ये जो Control Unit है कैसे जनरेट करेगी control signals? Through hardwares, through hardwares. तो आपने क्या किया, Control Unit का डिजाइन जो है वो हार्डवेयर्स के थ्रू किया। अब हार्डवेयर्स क्या होते हैं? डिजिटल लॉजिक में हार्डवेयर पढ़े हैं, गेट्स पढ़े हैं, फ्लिप फ्लॉप पढ़े हैं, मल्टीप्लेक्सर्स पढ़े हैं, डिकोडर पढ़े हैं, कुछ तो पढ़ा है ना, काउंटर पढ़े हैं। ये सब, सब जितना भी जब भी जो जैसे भी यूज हो जाए, इन सारे के सारे या फिर इनमें से कुछ हार्डवेयर्स को आप यूज करके कनेक्ट करके और एक ऐसा हार्डवेयर बनाओगे जो कि रिक्वायरमेंट के बेसिस पे कंट्रोल सिग्नल जनरेट करके दे दे। अब इस लाइन में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने कहा कि रिक्वायरमेंट के बेसिस पे, आँखें बंद करके कंट्रोल सिग्नल जनरेट नहीं करना है। आपका जो Control Unit है वो थोड़ा तो इंटेलिजेंट काम करेगा ना कि अब मुझे ये माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म कराना है कंप्यूटर में, तो ये ये सिग्नल यहाँ यहाँ जाने चाहिए ताकि ये माइक्रो ऑपरेशन पूरा हो जाए। कल मैंने कंट्रोल वर्ड बताया था आपको, अगर याद है तो। कंट्रोल वर्ड क्या था? ये ऐसे सिग्नल का कलेक्शन मैंने बताया था, याद है, है ना? तो एक माइक्रो ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए किस टाइप का कंट्रोल वर्ड जनरेट करना है, किसको वन किसको जीरो करना है, ये कौन डिसाइड करेगा? Control unit. बट ये ऐसे आँख बंद करके थोड़ी डिसाइड कर सकता है, रिक्वायरमेंट चाहिए ना कि अच्छा अब आगे ये करना है तो इसके लिए ये वाले सिग्नल को वन, इसको जीरो, इस तरीके से पूरा कंट्रोल वर्ड जनरेट कर दो। अब आगे ये करना है तो ऐसे ऐसे सिग्नल को वन, इसके सिग्नल को जीरो और ये वाला पूरा कंट्रोल वर्ड जनरेट कर दो। तो कौन करेगा? Control unit. किसके बेसिस पे करेगा? रिक्वायरमेंट के बेसिस पे। कैसे करेगा? रिक्वायरमेंट तो दे दी हमने, Control Unit ये है रिक्वायरमेंट, करो जनरेट सिग्नल। कैसे करेगा? अंदर लगा है एक सर्किट, किसका? हार्डवेयर का। तो जैसे ही उसने रिक्वायरमेंट ली, वो हार्डवेयर का सर्किट इमीडिएटली रिक्वायरमेंट को जज करके, अंडरस्टैंड करके और क्या जनरेट कर देगा? कंट्रोल सिग्नल जनरेट कर देगा। तो ये डेफिनेशन पढ़ो। अब यहाँ पे क्या दे रखा है? कंट्रोल लॉजिक। कंट्रोल लॉजिक मतलब जिससे कंट्रोल सिग्नल जनरेट होता है वो is implemented with gates, flip flops, decoders and other digital circuits. तो जो कंट्रोल सिग्नल जनरेट करेगा वो किसका बना है? इन हार्डवेयर्स का बना है, है ना? ये मजदूर का हाथ है कात्या, कुछ डायलॉग याद आया? तो ये हार्डवेयर्स का बना हुआ है Control Unit. जब भी कोई रिक्वायरमेंट आती है तो इमीडिएटली कंट्रोल सिग्नल जनरेट हो जाता है। बहुत गंदी कॉपी थी, बट कम से कम आपको याद रह जाएगा। एडवांटेज क्या है? अगर आपने हार्डवेयर के थ्रू कंट्रोल सिग्नल जनरेट करवाए तो सबसे बड़ा एडवांटेज है कि हार्डवेयर बहुत फास्ट होते हैं, बहुत फास्ट होते हैं। तो कंट्रोल सिग्नल जनरेट करना बहुत क्विक हो जाता है। जैसे ही रिक्वायरमेंट आई इमीडिएटली कंट्रोल सिग्नल जनरेट हो गए। क्यों? क्योंकि these hardwares are so fast, तो can be optimise to produce a faster mode of operation. तो ये जो Hardwired Control Unit है बहुत फास्ट होती है, क्विक होती है, इसीलिए हम इसको ऑप्टिमाइज कर सकते हैं कि बहुत क्विकली ये कंट्रोल सिग्नल जनरेट करते हैं, हमारा Control Unit बहुत फास्ट होगा। बट इसका डिसएडवांटेज बहुत बड़ा है। डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज है इसका डिजाइन। अगर आप हार्डवेयर का डिजाइन करते हो कि एक, एक सिग्नल यहाँ से यहाँ गया, फिर ये हमने लगा दिया एंड गेट, फिर एंड गेट का रिजल्ट यहाँ गया, फिर वहाँ से और गेट, और गेट से और कुछ, इतने जो भी सर्किट आप डिजाइन करोगे किसके लिए? कंट्रोल सिग्नल जनरेट करने के लिए, एक बार आपकी रिक्वायरमेंट फिक्स हो गई, एक बार, एक बार आपने ये डिजाइन कर दिया, रिक्वायरमेंट फिक्स हो गई, Control Unit बना दिया, बट बाद में लेटर ऑन आपको लगा कि मुझे इस डेटा पाथ में छोटे से चेंज करना है, थोड़ा सा चेंज करना है, थोड़ा सा अगर चेंज कर दिया तो Control Unit में भी चेंज करना पड़ेगा। अगर Control Unit को अपडेट करना पड़ा तो क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर के सर्किट्स बदलने पड़ेंगे। सर्किट बदलना आसान नहीं होता है, इस Control Unit के भी और रियल लाइफ के भी। रियल लाइफ के सर्किट्स को भी चेंज करना आसान नहीं होता है। जो सर्किट है वो सर्किट ही रहेगा, है ना। एक बार डिजाइन हो गया तो वैसे ही रहेगा, यहां भी वैसे ही होता है। Control Unit में अगर एक बार आपने सर्किट डिजाइन कर दिया तो उसको अपडेट करना मुश्किल होता है, राइट। तो जो डिसएडवांटेज यहां लिखा गया है वो ये कि rearranging the wires among various components is difficult. एक बार अगर आपने डिजाइन कर दिया Control Unit का तो फिर जो सर्किट का अपडेशन है या कंट्रोल लॉजिक का अपडेशन है, जब हम सर्किट में चेंजेस करेंगे, वायर्स को यहां वहां रिकनेक्ट करेंगे, वो बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, थ्योरेटिकली भी और प्रैक्टिकली भी। I hope आप लोग समझ पा रहे हो, है ना, समझ पा रहे हो? यस नो जल्दी से बताओ, और एंजॉय कर रहे हो तो सेशन को लाइक करते रहो यार। चलो तो आगे बढ़ते हैं। और ये तो हुआ बेसिक काम कि Hardwired Control Unit हार्डवेयर का बना होता है, फास्टर होता है, और डिसएडवांटेज क्या है कि इसमें वा-, वायर्स का रीअरेंजमेंट मुश्किल होता है। इसका मतलब है इसी पॉइंट को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि updation in control logic is difficult, ये भी करेक्ट है। अगर कंट्रोल के लॉजिक में हमें चेंज करना है तो वो भी डिफिकल्ट हो जाएगा। बोलो है कि नहीं? जल्दी बताओ भैया, कल फेस्टिवल है और आप सब लोगों को शॉपिंग पे जाना है ना पापा के साथ में, थैला उठाने के लिए। <laughs> जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, चलो, है ना। Updation in control logic is difficult, yes. आगे बढ़ते हैं। अब आगे क्या है, हार्डवेयर का डिजाइन। ओ हो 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 हो, ये क्या दिखा दिया सर, हमारा दिमाग ये दगदग कर रहा है रे बाबा इधर सब कुछ। ये इतना टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। मैंने कहा रिक्वायरमेंट के बेसिस पे Control Unit सिग्नल जनरेट करता है, है ना। जो जितने सिग्नल जनरेट होते हैं तो सिग्नल का जो पूरा कलेक्शन है उसे हम क्या बोलते हैं, कंट्रोल वर्ड। इस कंट्रोल वर्ड में अलग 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 सिग्नल होंगे, एक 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 एक, जो अलग अलग कंपोनेंट पे जाएंगे, हमने कल ही देखा है, है ना। यस नो बोलते रहना, ओके। तो ये है मेरी Control Unit. इस Control Unit से जनरेट क्या होंगे, सिग्नल्स। ये रखे सारे के सारे सिग्नल, एम सी जीरो से लेके सी एम तक बहुत सारे कंट्रोल सिग्नल्स हैं। क्या है ये सारे कंट्रोल सिग्नल्स, Is that fine? चल अब रिक्वायरमेंट क्या आएगी, रिक्वायरमेंट क्या होगी, रिक्वायरमेंट क्या होगी? Control Unit के पास रिक्वायरमेंट क्या आती है? एग्जीक्यूशन की। किसके? इंस्ट्रक्शन के। बट सारे के सारे इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन एक जैसा होता है क्या? क्या हर एक इंस्ट्रक्शन का एग्जीक्यूशन सिमिलर वे में होता है? Up to certain level similar way में होता है कि फेच सबको लगेगा, अप टू डिकोड, डिकोड सब तक सबको लगेगा, पर उसके बाद परिवर्तन हो जाता है। कैसे? अब अगर इंस्ट्रक्शन एडिशन टाइप का है तो उसके लिए एएलयू को एडिशन टाइप का नोटिफिकेशन भेजना पड़ेगा ना। एएलयू को क्या यहाँ पे जब हम एएलयू को यहाँ पे जब हम ऑपरेशन कोड भेजते हैं, Control Unit भेजती है तो एडिशन करने के लिए भेजना पड़ेगा। अगर इंस्ट्रक्शन सब्ट्रैक्शन टाइप का है तो एएलयू को सब्ट्रैक्शन टाइप का ऑप कोड भेजना पड़ेगा, है ना। अगर इंस्ट्रक्शन ब्रांच टाइप का है तो उसका एग्जीक्यूशन अलग तरीके से होगा, अगर इंस्ट्रक्शन एंड टाइप का है तो उसका अलग तरीके से होगा। इंस्ट्रक्शन अगर मेमोरी से रीड करके कंटेंट को लोड करना है रजिस्टर में, वो अलग तरीके से होगा। तो सारे इंस्ट्रक्शन का टाइप का एग्जीक्यूशन क्या होगा, अलग-अलग तरीके से होगा। तो Control Unit को यह इंफॉर्म करना जरूरी है कि भैया ई इंस्ट्रक्शन को आपको एग्जीक्यूट करना है इस बारी। तो जब हम सीपीयू डिजाइन करते हैं ना, तो सीपीयू डिजाइन करते वक्त एक टाइप के इंस्ट्रक्शन को कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है उसका पूरा डिजाइन सीपीयू के अंदर रहता है और उसका पूरा इंफॉर्मेशन इस Control Unit के पास भी रहता है। कैसे इंफॉर्मेशन रहेगा? अरे हम सर्किट डिजाइन करेंगे तो पता रहता है कि अगर ये वाला टाइप का इंस्ट्रक्शन आया, वन टाइप का, टाइप वन आया, तो इसको कैसे एग्जीक्यूट करना है, पहले ये माइक्रो ऑपरेशन, फिर ये माइक्रो ऑपरेशन, फिर ये, फिर ये, फिर ये, और इंस्ट्रक्शन खत्म। फिर अगर कोई और दूसरे टाइप का इंस्ट्रक्शन आया तो उसके लिए भी सीपीयू को पता रहता है कि पहले ये माइक्रो ऑपरेशन, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये। जैसे कि मैंने आपको दो दिन पहले पूछा था कि हर एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए अलग-अलग नंबर ऑफ साइकिल लगती है, आपने बोला था हाँ। इसी को ही हमने फिर एक बार चेक करके भी देखा कि एएलयू टाइप के इंस्ट्रक्शन के लिए अलग नंबर ऑफ साइकिल्स लग रही हैं, ब्रांच टाइप के लिए अलग नंबर ऑफ साइकिल्स लग रही हैं, है ना। तो यहाँ भी ऐसा हो सकता है कि एक इंस्ट्रक्शन को चार साइकिल, एक साइकिल, एक को छह साइकिल, एक को आठ साइकिल अलग-अलग लग सकती है, है ना। तो जब कभी इस Control Unit को कोई इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करना है तो Control Unit को इंस्ट्रक्शन का फेच और इंस्ट्रक्शन का डिकोड हर एक इंस्ट्रक्शन के लिए सेम रखना है। बट जैसे ही इंस्ट्रक्शन डिकोड हो गया उसके बाद इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग ही Control Unit बिहेव करेगी।
अगर आप लोग क्रिकेट खेलते हो तो ये सिंपल सी बात है कि अगर बैट्समैन खड़ा है तो बैट्समैन क्या हर एक बॉल पे एक जैसा शॉट खेलेगा? नहीं, बॉल के मेरिट के हिसाब से खेलेगा ना। शॉर्ट पिच बॉल आई तो उसके अकॉर्डिंग, है ना, हाफ वॉली आई तो उसके अकॉर्डिंग, फुल टॉस बॉल आई तो उसके according, according to the ball ही खेलेगा ना। यहाँ पे भी Control Unit किसके अकॉर्डिंग सिग्नल जनरेट करेगा? इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग। तो हमने क्या किया, Control Unit का लॉजिक ऐसा फिट किया, ऐसा डिजाइन किया कि फेच हर किसी का एक जैसा, फिर डिकोड हर किसी का एक जैसा, बट जैसे ही इंस्ट्रक्शन डिकोड हो गया उसके बाद क्या, उसके बाद इंस्ट्रक्शन के टाइप पे डिपेंड करेगा कि उसका एग्जीक्यूशन कैसे जाएगा। तो हमने क्या किया, डिकोड, इंस्ट्रक्शन का डिकोड करके और इस Control Unit को इंफॉर्मेशन भेजी कि भैया Control Unit हमने डिकोड कर दिया और ये इंस्ट्रक्शन इस टाइप का है, तो अगर वो आई जीरो टाइप का है तो ये इनेबल हो जाएगा, I one type का है तो ये इनेबल हो जाएगा, अगर आई के टाइप का है तो ये इनेबल हो जाएगा। यहां से क्या समझ में आएगा, इंस्ट्रक्शन का टाइप किसको, Control Unit को। फिर Control Unit का हमने डिजाइन कर दिया कि ये अगर सपोज आई जीरो टाइप का इंस्ट्रक्शन है, Control Unit को समझ में आ गया, जी हाँ, तो अब Control Unit को पता चलना है ये अंदर सर्किट है कि मुझे कितनी बार कंट्रोल वर्ड जनरेट करना है। इस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए एक साइकिल लगेगी, दो की, तीन की, चार की, पांच। अब वो साइकिल का जो रूटीन होगा वो यहां टाइमर जनरेटर के थ्रू सेट होगा कि सपोज चार साइकिल लग रही है, है ना, तो क्या होगा, आई जीरो इनेबल हो गया, जी हाँ, ये टी वन यहां पे से सिग्नल आएगा, Control Unit जनरेट करेगा क्या, एक control word, set of control signals, एक माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म, एक साइकिल डन। जैसे ही वो साइकिल डन, फिर एक और टी टू टाइमर आया, Control Unit को पता चला इस इंस्ट्रक्शन के लिए टी टू टाइमर पे मुझे ये कंट्रोल वर्ड भेजना है, ये भेज दिया, दूसरा माइक्रो ऑपरेशन डन। फिर तीसरा टाइमर आया, चौथा टाइमर आया, चार माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म, इंस्ट्रक्शन खत्म। यस, जैसे ही इंस्ट्रक्शन खत्म, ये टाइमिंग वापस से जीरो पे सेट हो गया। फिर Control Unit बोलेगी कि अगली बार अगला नया इंस्ट्रक्शन फेच करके लाओ तो हम बताएंगे। फिर नया इंस्ट्रक्शन फेच होगा, डिकोड करके, और Control Unit को बताएंगे अच्छा ये कौन सा इंस्ट्रक्शन है, ये आई सिक्स टाइप का है, तो आई सिक्स टाइप के लिए कितनी साइकिल लगेंगी उतनी बार हम कंट्रोल वर्ड एक के बाद एक के बाद एक भेज देंगे और काम खत्म। ऐसे क्या होगा, ये Hardwired Control Unit चलेगा। इसका डिजाइन हमें इतना डिटेल में नहीं देखना है, बस वर्किंग समझना है कि वर्किंग क्या है। अब जो मैंने अभी तक का वर्किंग समझाया, इसको एक जो आर्किटेक्ट है ना, कौन आर्किटेक्ट, जो ये सीपीयू डिजाइन करेगा, हो सकता है आज से पांच साल दस साल बाद आप लोग इंटेल जैसी कंपनी में काम करो, या एआरएम वाली कंपनी में काम करो, या कोलकॉम कंपनी में काम करो और अपना खुद का सीपीयू आर्किटेक्चर बनाओ। फिर मेरी बात याद आएगी, हाँ सर ने बताया था Control Unit ऐसे होता है, आज हम, हम, हम डिजाइन कर रहे हैं, वाह।
मुझे बताना जरूर अगर आप डिजाइन करो, मैं अपने स्टूडेंट्स को बताऊंगा कि मेरा स्टूडेंट आज सीपीयू नया डिजाइन कर रहा है। तो मैं ऐसा बोल रहा हूं कि ये जो Control Unit का डिजाइन होगा, डिजाइनर डिसाइड करेगा। क्या डिसाइड करेगा कि अगर इस टाइप का इंस्ट्रक्शन है और पहला टाइमिंग है तो क्या सिग्नल जनरेट होंगे, दूसरा टाइमिंग है तो क्या सिग्नल जनरेट होंगे, तीसरा टाइमिंग है तो क्या सिग्नल जनरेट होंगे। क्योंकि जो माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म कराना है वो एक आर्किटेक्ट को पता होता है कि ये माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म कराना है और उसके लिए कौन-कौन से सिग्नल इनेबल और कौन से डिसेबल करने हैं, है ना। तो इसके लिए पहले आर्किटेक्ट करता क्या है, आर्किटेक्ट एक इस टाइप की टेबल बनाता है। क्या बनाता है? एक टेबल बनाता है। इस टेबल में रहता क्या है? इस टेबल में यहां तो रहते हैं type of instructions, colour change करना पड़ेगा, इधर लिखता हूं कि कौन-कौन से टाइप के इंस्ट्रक्शन जो है वो ये वाला कंप्यूटर सिस्टम सपोर्ट करता है। Let's say instruction number I one, I two, I three, I four, I five and so on. और फिर आपके पास वर्टिकल जो यहां है, यहां पे होगा टाइमिंग कि किस पर्टिकुलर टाइम पे इंस्ट्रक्शन नंबर वन के लिए चाहिए one two three four cycle, instruction number two के लिए हो सकता है पांच साइकिल तक चाहिए, इंस्ट्रक्शन नंबर थ्री के लिए तीन ही साइकिल चाहिए, इंस्ट्रक्शन नंबर फोर के लिए दो ही साइकिल चाहिए। कब किस पे क्या होगा। चलो ये नहीं है विजिबल, इसको क्लियर करके और फिर से विजिबल बना देते हैं, डोंट वरी। अभी दिखा, आंखें ही खराब है तुम्हारी, चेक कराओ। I one, I two, I three, I four. तो जितने भी टाइप के इंस्ट्रक्शन सपोर्ट करेगा ना कौन, ये सीपीयू, उसके लिए एक टेबल इस टाइप की बन जाएगी। उस टेबल में इंफॉर्मेशन क्या रहेगी? इंफॉर्मेशन ये रहेगी कि आप ये बताओ कि सी जीरो से लेके सी एम तक आपके पास अलग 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 माइक्रो ऑपरेशन, सॉरी ये है अलग अलग सिग्नल। क्या है सिग्नल? सी जीरो से लेके सी एम तक अलग अलग सिग्नल है। इंस्ट्रक्शन नंबर वन को अगर एग्जीक्यूट करना है तो सबसे पहले टी वन टाइम पे एक कंट्रोल वर्ड जाना चाहिए। कंट्रोल वर्ड मतलब ये पूरे सिग्नल जनरेट होने चाहिए। ये पूरे सिग्नल जनरेट करने के लिए कौन सा सिग्नल इनेबल कौन सा डिसेबल करना है वो आपको इंफॉर्मेशन यहां लिखनी है।
कौन सा इनेबल कौन सा डिसेबल करना है वो यहां लिखना है। तो मैंने लिख दिया कि सपोज इंस्ट्रक्शन नंबर वन को सबसे पहले एग्जीक्यूट करने के लिए जो सबसे पहला माइक्रो ऑपरेशन होगा, उस माइक्रो ऑपरेशन के लिए आपको Control Unit को C one, C six, C nine और सी ट्वेल्व ये वाले इंस्ट्रक्शन, ये वाले कंट्रोल सिग्नल्स को इनेबल करना है, बाकी सबको डिसेबल। इनेबल मतलब इनको वन कर दो, बाकी सबको डिसेबल। ऐसा एक टेबल मैंने थ्योरेटिकली बनाया, मैंने मतलब जो सीपीयू डिजाइन करेगा उसने। कल देखा था ना हमने यहाँ पे, ये मैंने सिग्नल बताए थे ना कौन सा वन कौन सा जीरो, तो मैंने इनको नंबरिंग दे दी कि ये वाला जीरो वन टू थ्री फोर, तो इसको वन कर दो, इसको वन कर दो, इसको वन कर दो, बाकी सबको जीरो रखो, माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा। तो ऐसा ही हमने क्या किया, हमको पता है कि सीपीयू का डिजाइन क्या है, मुझे यह भी पता है कि Control Unit डिजाइन कैसे होनी है, तो मैंने पहले ये टेबल बना दी। फिर क्या हुआ है, I one T two, I one instruction को सेकेंड टाइम, सेकेंड टाइम मतलब टाइमर टू पे कौन-कौन से सिग्नल इनेबल करने पड़ेंगे ताकि सेकेंड वाला माइक्रो ऑपरेशन खत्म हो जाए। सेकेंड वाला माइक्रो ऑपरेशन के लिए let's say C one, C six, C nine, C ten और सी इलेवन, ये वाले सिग्नल इनेबल करने पड़ेंगे। ऐसे ही क्या करना पड़ेगा, ऐसे ही जितने भी सिग्नल इनेबल करने हैं हर एक इंस्ट्रक्शन के लिए, हर एक टाइमिंग पे ऐसी पूरी टेबल बनेगी। पूरी क्या बनेगी, टेबल बनेगी, और फिर वो टेबल के अकॉर्डिंग इसका होगा डिजाइन। किसके बेसिस पे? अगर आपने डिजिटल लॉजिक पढ़ा है तो डिजिटल लॉजिक में पढ़ा होगा कि कब कौन सा सिग्नल इनेबल करना है, उसका आपको बुलियन फॉर्मूला लिखना पड़ता है, बुलियन फॉर्मूला लिखना पड़ता है। तो इस टेबल के बेसिस पे हर एक सिग्नल का बुलियन फॉर्मूला बनेगा और बुलियन फॉर्मूले के बेसिस पे बनेगा इसका डिजाइन। अब ये तो बहुत छोटा सा काम है जो मैंने यहां आपको रिप्रेजेंट किया, बट ट्रूली अगर आप देखोगे, एक्चुअल देखने जाओगे तो ये इतना टफ टास्क होता है कि Hardwired Control Unit डिजाइन करना बहुत टफ हो जाता है, बहुत ज्यादा टफ, बहुत ज्यादा टफ। चलो तो अब एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं, इतना तो समझ में आ गया। तो जो हमने ये टेबल बनाई है, इस टेबल के बेसिस पे हो गया क्या, based on the table for each signal a Boolean formula और बुलियन इक्वेशन, जो भी आप लिखना चाहो, is created and then the hardwired control unit is designed based on it. तो उसके बेसिस पे फिर Hardwired Control Unit डिजाइन हो जाती है ना। चलो, इस, इससे अच्छा आपको कोई एग्जाम्पल नहीं मिलेगा। ये देखो, एक Hardwired Control Unit किसी ने डिजाइन की, क्या कहा कि उस पूरे कंप्यूटर सिस्टम में, अगर आप क्वेश्चन नहीं रीड कर पा रहे हो मैं रीड कर देता हूँ। A hardwired CPU uses 10 control signals S1 to S10, मतलब कि वो जो Control Unit है वो टोटल 10 सिग्नल जनरेट कर सकती है। जैसे कि मैंने यहाँ पे कल बताया था ना, इस डेटा पाथ में ढेर सारे सिग्नल्स थे, in out for I R, A, A R in out, D one A in out, D two in out, P C का इन आउट, इंक्रीमेंटर, मल्टीप्लेक्सर 1 का सिलेक्ट, मल्टीप्लेक्सर 2 का सिलेक्ट, then, then मेमोरी का रीड राइट, फिर ए एल यू के लिए 5 सिग्नल, ऐसे टोटल बहुत सारे सिग्नल थे। यहाँ पे कितने सिग्नल दे रखे हैं इस क्वेश्चन में? इस क्वेश्चन में दे रखा है सिर्फ 10 सिग्नल्स हैं S1 से S10, नंबरिंग दे दी इन जनरलाइज्ड वे। फिर कहा है in various time steps T1 to T5 to implement 4 instructions I1 to I4 as shown below. बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है कि सीपीयू सिर्फ 4 टाइप के इंस्ट्रक्शन सपोर्ट कर सकता है, I1, I2, I3, I4, बस। और हर एक इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए 5 साइकिल की जरूरत लगती है। पहले टाइम T1, फिर T2, फिर T3, फिर T4, T5, और आपका पूरा इंस्ट्रक्शन खत्म। आगे दे रखा है S5 और S10 का आपको बूलियन फॉर्मूला निकालना है। ये आप लोग को विजिबल है, थोड़ा कुछ तो विजिबल है कि बिल्कुल ही नहीं दिख रहा है? क्या ये विजिबल है? Is this visible to you guys? चलो मैं देखता हूँ कि अगर मुझे कहीं ऑप्शन मिलता है टूल्स में जाके और इसको मैग्नीफाई करने का, ये ले अभी देखो, ये रहा T1। T1 में है आपके पास S1, S3, S5, S1, S3, S5, S1, S3, S5, S1, S3, S5, चारों इंस्ट्रक्शन के लिए T1 में सेम सिग्नल इनेबल्ड है। चलो अभी तो बेटर हुआ। अभी क्वेश्चन क्या पूछा है? क्वेश्चन ये पूछा है, इसको थोड़ा ऊपर करते हैं, क्वेश्चन रीड करते हैं। Which of the following pair of expression represent the circuit for generating control signals S5 and S10। ओहो हो हो, ठीक है, ओके ओके फाइन, ठीक है। तो S5 और S10 के लिए हमें जनरेट करने हैं क्या?
सिग्नल। चलो बहुत बढ़िया, तो इसको मैं बंद कर देता हूं। अब समझते हैं कि S5 कहां कहां इनेबल्ड है, उसका हमें क्या करना है, फॉर्मूला जनरेट करना है। तो S5 कहां कहां इनेबल्ड है हम सर्कल कर लेते हैं। ये S5 enabled यहां पे, यहां पे, यहां पे, यहां पे, S5 यहां नहीं है, यहां नहीं है, यहां भी नहीं है, यहां भी नहीं है। S5 यहां है, S5 यहां है, S5 और कहीं भी नहीं। ठीक है, तो ये चार जगह पे, यहां पे और दो जगह पे यहां पे S5 enabled है। अगर इसका हमें मिन टर्म लिखना है, ये देखो यहां पे S5 का मिन टर्म लिखा हुआ है, तो S5 का मिन टर्म हम क्या करेंगे कि जब I1 enabled है T1 time पे, या फिर जब I2 enabled है T1 time पे, या फिर I3 enabled है T4 time पे, और I4 enable है T1 time पे, और I2 enabled है T3 time पे, I5, I4 enable है S5, अ, T3 time पे। चलो तो इसका फॉर्मूला मैं पूरा अच्छे से यहां लिख देता हूं। S5 का वो क्या है, I1 T1 plus I1 और T1 दोनों इनेबल्ड रहे, 1 1 1 एंड 1 क्या हो जाएगा 1, और या फिर क्या है I2 और T1, या फिर I3 और T1, और, और के लिए हम लिखते हैं प्लस बुलियन में I4 instruction T1 और I2 T3 और I4 T3। ये लिख लिया हमने फॉर्मूला। अब इस फॉर्मूला को थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं। कैसे? देखो हमको एक चीज समझ में आई कि इंस्ट्रक्शन चाहे कोई भी हो, I1 हो या I2 हो या I3 हो I4 हो, सारे instruction, all the instructions will have T1 time पे S5 enable. तो कोई भी इंस्ट्रक्शन हो इररेस्पेक्टिव ऑफ that, अगर टाइमर T1 है तो फॉर श्योर S5 enable रहेगा, है ना। तो हम I1, I2, I3, I4 को क्या कर सकते हैं, यहां से ऐसा कर सकते हैं, यहां से इन सबसे T1 को अगर कॉमन लिया तो ये आ जाएगा I1 plus I2 plus I3 plus I4। चारों इंस्ट्रक्शन के लिए अगर T1 है तो हमारे पास क्या होगा, चारों में से कोई भी इंस्ट्रक्शन हो अगर T1 है इनेबल्ड तो ये वाला सिग्नल S5 enabled रहेगा। और साथ ही साथ यहां से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, T3, तो ये आ जाएगा I2 और I4। कोई भी इंस्ट्रक्शन हो अगर टाइमर है 3 तो डेफिनेटली S5 enabled रहेगा। अब अगर हमने लिखा है I1 plus I2 plus I3 और I4 और ये चारों ही है टोटल, तो इसे हम बोलेंगे आइडेंटिटी। ये कंप्लीट हमें दे देगा 1।
है ना, कंप्लीट दे देगा वन। क्यों? I one plus I two plus I three plus I four, सारे वेरिएबल्स क्लियर हो गए, सारे ही अकाउंटेड हैं उसमें। अगर सारे ही वेरिएबल हैं तो वो हो जाएगा हमारे पास आइडेंटिटी। अगर वो आइडेंटिटी है तो टी वन, इसको हम लिख देंगे one, one into T one is T one. चारों में से कोई तो एक टाइम पे इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करेंगे, तो कोई भी एग्जीक्यूट करेंगे वो वन रहेगा। वन और जीरो और जीरो और zero will be always one, one into T one is T one, plus रहेगा हमारे पास I two plus I four into T three. ये आ जाएगा simplified formula for S five. S five के लिए सिंप्लीफाइड फॉर्मूला हमें मिल रहा है, ये तो फॉर श्योर नहीं है, T one I two plus, ठीक है, बी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है, डी भी करेक्ट है, बी सी डी तीनों में सेम फॉर्मूला है। अब हमें क्या करना है, अब हमें एस टेन का फॉर्मूला लिखना है। ये हो गया, तो एस टेन का फॉर्मूला लिखना है। एस टेन के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एस टेन के लिए ढूंढना पड़ेगा कि एस टेन कहां कहां इनेबल्ड है। चलो तो इसको एक काम करते हैं, इसको पहले क्लियर कर देते हैं। एस फाइव हमारा काम हो गया, इसको क्लियर कर दिया हमने। अब एस टेन सर्च करते हैं, एस टेन कहां कहां इनेबल्ड है। टेन यहां तो कहीं नहीं है, ये रहा टेन, ये रहा टेन, और कहां इनेबल्ड है, ये रहा टेन, और कहां इनेबल्ड है, ये रहा टेन, ये रहा टेन, ये रहा टेन और ये रहा टेन, इतनी जगह पे है। अब ये लोग टाइमर को कॉमन ले रहे हैं, इंस्ट्रक्शन को अंदर लिख रहे हैं, इंस्ट्रक्शन को अंदर लिख रहे हैं, टाइमर कॉमन है। मतलब टी टू के लिए I two plus I three होना चाहिए, तो हमारे पास फॉर्मूला सीधे सीधे हम यहीं से लिख सकते हैं, टी टू के लिए आई टू और I three common होना चाहिए, प्लस टी थ्री के लिए I four plus T four के लिए इधर I one और I three, तो लिखा मैंने I one plus I three और T four plus T five के लिए क्या आई टू और आई फोर, ये लिख दिया मैंने I two plus I four into T five. देखो कौन सा फॉर्मूला मैच हो रहा है, I two plus I three T two, D option में I two plus I three T two, ठीक है, I four I three T three, ठीक है, फिर I two I one plus I three T four, I two plus I four T five, option D correct है, बिल्कुल है, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो ऐसे आप क्या लिख सकते हो, फॉर्मूला लिख सकते हो। डी ऑप्शन करेक्ट हो गया हमारा।
समझ में आया कैसे हुआ? चलो अब एक काम करिएगा आप लोग, आ, इसी टाइप का एक और क्वेश्चन है गेट में, I don't remember the year, but इसी टाइप का क्वेश्चन है जिसमें अलग-अलग टाइमिंग पे कौन-कौन से सिग्नल इनेबल रहे हैं उसके नाम लिखे हुए हैं और उसके बेसिस पे आपको सेम इसी टाइप से चार ऑप्शन दे रखे हैं और चार ऑप्शन में क्या हो जाएगा, चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन करेक्ट होगा, आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। एक और क्वेश्चन है गेट में, ये दो टाइप के क्वेश्चन Hardwired Control Unit से आए। सर इसमें टाइम जनरेटर मोड कैसे काम कर रहा है, पन-, प्रणव का क्वेश्चन है। देखो प्रणव, एक बार अगर कंट्रोल सिग्नल ने कंट्रोल जनरेट कर दिया या जो Control Unit है उसने कंट्रोल सिग्नल जनरेट किया है ना, उसके बाद नेक्स्ट टाइम कब सिग्नल जनरेट करना है वो कैसे पता चलेगा? तो ये timer generator timing signal generate करेगा। ये क्लॉक है आपका, इस क्लॉक के बेसिस पे आपका सीपीयू काम करेगा। इसने जनरेट किया क्लॉक, Control Unit को क्लॉक मिली, उसने नया सिग्नल का सेट जनरेट कर दिया, उसके बेसिस पे एक माइक्रो ऑपरेशन पूरा हो जाएगा, साइकिल खत्म। जैसे ही खत्म, फिर ये क्लॉक जनरेटर वापस से क्लॉक जनरेट करेगा। क्या ये कंटिन्यूअसली चलता जाएगा? नहीं, ये रीसेट होगा। कब रीसेट होगा? जब एक पूरा इंस्ट्रक्शन खत्म हो जाएगा तो ये वापस रीसेट होगा, ताकि इस Control Unit को पता चले कि कब मुझे कौन सा सिग्नल भेजना है। अगर नया इंस्ट्रक्शन आया तो उसके टी वन पे क्या भेजना है, टाइमर टू पे क्या भेजना है, टाइमर थ्री पे क्या भेजना है, टाइमर फोर पे क्या भेजना है, ऐसे Control Unit को पता चल जाएगा। पूरा एक जब इंस्ट्रक्शन की जितनी साइकिल लगनी है वो पूरी खत्म हो गई, उसके बाद ये टाइमर रीसेट, फिर नया इंस्ट्रक्शन आया, नए इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग वापस से T one, T two, T three, T four जितने भी साइकिल लगेंगी ये टाइमर जनरेट, ये टाइमिंग सिग्नल जनरेट करता रहेगा, ताकि Control Unit को पता चले कि अब मुझे ये वाले सिग्नल्स को इनेबल डिसेबल करना है। होप अभी समझ में आया होगा प्रणव, प्रणव तुम्हें, ठीक है। एक और क्वेश्चन है, प्लीज देखिएगा जरूर। अगर आप लोग को वो पीवाईक्यू, एक्चुअली ये गेट का पीवाईक्यू है 2005 का, वो पीवाईक्यू देखना है तो आप एक काम कीजिएगा, यूट्यूब पे मेरा नाम लिखिए Vishwadeep C O A P Y Q, space के साथ में Vishwadeep space C O A space P Y Q, एक प्लेलिस्ट खुलेगी। Control Unit के सेकेंड वाले पार्ट में आपको ये वाला क्वेश्चन और इसके साथ वाला क्वेश्चन मिल जाएगा। देखिएगा जरूर, क्वेश्चन बहुत आसान है, सॉल्व हो जाने पे आपका कॉन्फिडेंस आएगा और कॉन्फिडेंस आएगा तो नेक्स्ट टाइम आपका मैसेज मेरे पास जरूर आएगा कि सर हाँ बन गया हमसे, और बन गया तो मुझे इन्फॉर्म जरूर करें, क्योंकि मुझे बहुत मजा आता है जब मेरा स्टूडेंट अच्छा करता है। जो भी ऑफलाइन ऑनलाइन जो भी पढ़ रहे हो, अभी अगर आप लाइव हो तो भी सुन लो, और जो अगर रिकॉर्डेड सुन रहे हैं तो भी सुन लो कि मुझे इन्फॉर्म जरूर करें अगर आपसे ये क्वेश्चन बनते हैं तो। जो भी मैं बोलता हूं कि ये वाला क्वेश्चन कर लेना, ये होमवर्क कर लेना, हाँ सर बन गया।
ठीक है, चलो तो आज का ये Hardwired Control Unit का काम हमारा हो गया खत्म। कल हम बात करेंगे type of second type of control unit which is micro program, micro programmed control unit, और उसके बाद हम बात करेंगे दो टाइप के सीपीयूज के बारे में, सीआईएससी वर्सेस आरआईएससी, और फिर हम बात करेंगे little endian versus big endian type के स्टोरेज के बारे में। तो एक क्लास होगी हमारी इसकी और एक क्लास होगी इन दोनों की, मिला के आर्किटेक्चर पार्ट पूरा खत्म। जो टफ पार्ट था वो हम खत्म कर लेंगे आर्किटेक्चर पार्ट। फिर स्टार्ट होगा ऑर्गेनाइजेशन, बड़ा है, स्कोरिंग है और बहुत इजी है। आईओ ऑर्गेनाइजेशन उसके बाद हम करेंगे डेफिनेटली। ठीक है, चलिए तो याद रखिएगा नेक्स्ट क्लास के बारे में। बट उसके पहले एक अनाउंसमेंट बहुत बड़ा कि आज आप लोगों के लिए अनअकैडमी प्लस का एक ऑफर है, और ये ऑफर है कि अगर आप लोग आज ही Subscription लेंगे इधर 12 मंथ्स, 18 मंथ्स या 24 मंथ्स, तो आपके पास प्राइसेस ऑलरेडी 10% लेस पे आपको मिलेंगे और उस पे और 10% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा वीदीप 10। तो पहले 10 ऑलरेडी स्लैश्ड है prices, only till midnight today. Midnight, सिर्फ मिडनाइट, आज मिडनाइट तक है सिर्फ। तो याद रखिएगा कि ये Subscription का प्राइस सिर्फ आज मिडनाइट तक है। आप या आपके कोई दोस्त या कोई भी है जो आज Subscription लेना चाहते हैं या कभी भी लेना चाहते हैं, उनके लिए अच्छा ऑफर है, अच्छा बड़ा डिस्काउंट मिल सकता है अगर Subscription लिया है तो। 12, 18 और 24 मंथ्स के पैकेज पे ही अवेलेबल है। यूजिंग this code VDEEP10 आपको 10% का और डिस्काउंट मिलेगा इन प्राइसेस पे, और साथ ही साथ मिलेगा मेरा पर्सनल गाइडेंस। सिर्फ आज मिडनाइट तक ऑफर है। Ask doubt, one on one mentorship और भी बहुत सारे फैसिलिटीज हैं यार। आप लोगों को एक टॉप क्लास एजुकेटर्स की एक टीम है जो आपको वहां पढ़ाएगी, आपको सारे सब्जेक्ट्स कवर करवाएगी, अच्छे से पढ़ाएगी, आपको हेल्प करेगी, गाइड करेगी। मैं मेंटर करता रहूंगा, मेरी टीम का आपको सपोर्ट मिलता रहेगा। अगर आप लोगों को अपनी प्लेसमेंट की तैयारी करनी है तो प्लेसमेंट के लिए हमारे पास एक कैंपस प्लेसमेंट IT jobs का एक नया बैच और टेस्ट सीरीज आने वाले हैं। ये सारे देख सकते हो आप लोग। टीसीएस निंजा का टेस्ट सीरीज है और विप्रो का फ्री टेस्ट सीरीज है। ये सारे टेस्ट सीरीज आप लोग को Unacademy के प्लेटफॉर्म पे एक्सेस करने को मिल जाएंगे और नए बैचेस भी हैं आप लोग के साथ में, सारे टॉप एजुकेटर्स हैं। अगर आप लोग को IT job के लिए तैयारी करनी है, आपका कोई फ्रेंड है जो IT job के लिए तैयारी कर रहा है, तो ये Unacademy के कैंपस प्लेसमेंट का जो कैटेगरी है उसमें Subscription ले ले और तैयारी कर ले। आपको सबको पता है कि कोड क्या यूज करना है। अगर आपको ज्यादा डिस्काउंट चाहिए अनअकैडमी प्लस के Subscription का तो आप लोग कॉम्बैट लिख सकते हो। Unacademy का प्लेटफॉर्म का कॉम्बैट जो है वो स्कॉलरशिप टेस्ट है जो कि आप एक्सेस कर सकते हो Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। कैसे? वीडियो में डिस्क्रिप्शन के नीचे जाके आपको लिंक मिल जाएगी, आराम से उस पर क्लिक करो और ये कोड यूज करके एनरोल कर दो। अगर इस स्कॉलरशिप टेस्ट में आपकी रैंक अच्छी आती है तो अप टू 100% डिस्काउंट आपको मिल सकता है। नेक्स्ट कॉम्बैट कब होने वाला है? नेक्स्ट संडे 11 AM को कॉम्बैट होने वाला है।
और आप लोगों को अगर पीडीएफ चाहिए क्लासेस की तो ये रहा टेलीग्राम चैनल जिस पे आपको पीडीएफ मिलेंगी, पीडीएफ डाउनलोड हो जाएंगी, साथ ही साथ अनाउंसमेंट मिलेंगे। चैनल पे जो भी कुछ होता रहता है उसके सारे के सारे अनाउंसमेंट इस चैनल पे होते हैं। तो अगर आप लोग टीम से, टीम के थ्रू जितना भी कुछ होने वाला है उसके बारे में जानना चाहते हैं तो जरूर वो चैनल ज्वाइन कर लो और इस चैनल को सपोर्ट करो। क्यों यार, अगर हम आपको क्वालिटी एजुकेशन देते हैं तो थोड़ा आप एज पे बैक हमारे लिए कुछ कर सकते हो। क्या सपोर्ट करो चैनल को by liking and sharing the sessions and subscribe कर लो, नोटिफिकेशन ऑन करके रख लो, ये घंटी बजा दो ताकि जब भी आपको मेरी क्लास आए तो आपके फोन की घंटी बज जाए। क्यों जरूरी है? क्योंकि फिर आप नहीं तो क्लास मिस कर दोगे, वो आपको अभी अच्छा नहीं लगेगा और मुझे भी अच्छा नहीं लगेगा। चलिए मिलते हैं कल आपसे। और कल बहुत बहुत बड़ा फेस्टिवल है हिंदू धर्म के हिसाब से, गणेश चतुर्थी है और उसके लिए डेफिनेटली आप लोग बाहर भी जाना, जाना पसंद करेंगे, बट प्लीज स्टे सेफ। कोशिश करें अपने और अपने आसपास वाले लोगों का ध्यान रखें, क्योंकि ये बहुत क्रूशियल टाइम है आपके खुद के करियर के लिए। So happy learning and thank you so much for joining. See you tomorrow.